सर हम गिर रहे हैं और हमारे साथ साथ अमेरिका भी गिर रहा है, क्योंकि अमेरिकी फ्यूचर्स में अच्छी खासी गिरावट है। आधा परसेंट डाउ ढाई सौ पॉइंट, एक परसेंट नैस्डैक ऑलमोस्ट सवा दो सौ पॉइंट नीचे ये ट्रेड कर रहे हैं। एक तो मेटा माइक्रोसॉफ्ट दोनों ही पोस्ट मार्केट में गिरे हैं, जीडीपी डेटा थोड़े सुस्त आए हैं और आज इनका PCE personal core expenditure data आने वाला है, जो कि फेड काफ़ी क्लोजली ट्रैक करता है अपनी पॉलिसी के लिए।
इनको काम धंधा नहीं है, रोज चार डेटा, रोज चार डेटा।
कुछ रोज रोज डेटा आते हैं।
हमारे तरफ देखो महीने में एक आध बार आता है, दो बार आता है।
हाँ करेक्ट, हाँ
इनको एक काम करना चाहिए, महीने का एक दिन फिक्स कर ले, ये दिन डेटा आएंगे, तुम निकाल दो या हफ्ते में एक दिन कर लो, चलो बहुत ज़्यादा हो तो।
हाँ, उसी दिन सब निकाल दो, करेक्ट,
रोज रोज क्या, आज इसका डेटा, आज उसका डेटा, कल उसका डेटा, और फिर उसमें हाँ काम धंधा नहीं है कुछ इनको, हर रोज डेटा।
रोज आता और रोज रिएक्शन भी आता है उस डेटा पे। मूड खराब करा हुआ है। हम्म
अच्छा, सबसे मजे की बात पता नहीं कब कौन सा वाले डेटा पे कब कैसा रिएक्शन आएगा, वो दूसरी प्रॉब्लम है।
हाँ <laughs> अच्छे पे खराब, खराब पे अच्छा।
एक हमारे रिजर्व बैंक से सीखो, हमारे खाली गवर्नर साहब भाषण देते हैं, वो भी पॉलिसी के वक्त, बीच में कभी कभार इंटरव्यू दे भी देते हैं, तो ऐसा कुछ नहीं उठा पटक वाला बोल देंगे जिससे कि मार्केट ऊपर नीचे जाए।
हम्म हाँ करेक्ट जी,
इतना शांत रखते हैं बाजार को, डायरेक्शन क्लियर।
करेक्ट,
इनके फेड चेयरमैन साहब की कोई सुनता ही नहीं, जिसकी मर्जी आए। फेड के चार सदस्य यहाँ भाषण दे रहे हैं, दो उधर दे रहे हैं, अंदर क्या हुआ उससे कोई लेना देना नहीं।
करेक्ट,
चेयरमैन साहब बॉस क्या बोलता है उससे लेना देना नहीं, खुद की मर्जी आएगी जो बोलेंगे, हाँ जो मर्जी आए जाके बोलते हैं।
ऑपोजिट कमेंट्री आती है। <laughs> बिल्कुल, और रेगुलरली होता है ये, ज़्यादा ही है थोड़ा।
इतनी डेमोक्रेसी भी ठीक नहीं है अमेरिका की। <laughs> एनीवे, हाँ तो आप
हम्म बताए सर फिर क्या होगा अब?
जो होगा अमेरिका का आज तो ख़राब ही होगा, है ना।
आज तो खराब होगा। हम्म
अब रहा सवाल हमारा दीप, तो मैं पहले एक बार थोड़े डेटा बता दूं आज, क्योंकि nifty की हमारी मंथली एक्सपायरी है।
हम्म
जो डेटा सबसे इंपॉर्टेंट है ये आप वहीं पर अभी चौबीस एक सौ पचास, चौबीस दो सौ, ये आखिरी उम्मीद है सपोर्ट के लिहाज से, क्योंकि चौबीस हज़ार एक सौ पचास पे करीबन करीबन एक करोड़ अट्ठावन लाख शेयर आपके खड़े हैं पुट में, और चौबीस दो सौ पर हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट है पौने तीन करोड़ का।
हम्म हम्म हम्म
अब सोचो ऑप्शंस होते हैं हेजिंग के लिए, मुझे बताओ दीप, ये आखिरी आधे घंटे में एक घंटे में कौन हेजिंग करता है?
इतने बड़े,
ढाई ढाई तीन तीन करोड़ शेयरों की पोजीशन एक एक स्ट्राइक प्राइस पे है। तो अगर चौबीस एक सौ पचास के नीचे ट्रेड करना शुरू करते हैं तो फिर आज ही आपको चौबीस हज़ार पचहत्तर के आसपास के लेवल आते दिखेंगे, पचहत्तर पॉइंट की जगह और खोल देंगे आप। <clears throat> ये आपको डेटा में दिख रहा है। उम्मीद करता हूँ चौबीस एक सौ पचास, चौबीस दो सौ इस रेंज को होल्ड करें ऑप्शन की पोजीशन के लिहाज से। <clears throat> चौबीस दो सौ Make or Break लेवल है तीन बजे तक। दो करोड़ पैंतालीस लाख शेयर कॉल राइटर भी खड़े हैं, बराबरी का थोड़ा सा मामला है। चौबीस दो सौ पचास पे तीन करोड़ शेयर है, हाईएस्ट ओपन इंटरेस्ट वहाँ पे भी है। सो बेसिकली nifty बचे हुए समय में चौबीस एक सौ पचास, चौबीस दो सौ पचास की रेंज को ट्रेड करना चाहता है। जो साफ दिख रहा है वो है कि चौबीस दो सौ पचास के ऊपर जाना बहुत मुश्किल होगा, लेकिन चौबीस एक सौ पचास हंड्रेड परसेंट सेफ है ये नहीं कह सकता। तो नीचे की रिस्क खुली हुई है, अप साइड लिमिटेड है nifty के लिहाज से। रहा सवाल Bank Nifty का, तो डेटा बहुत ही कम है, नहीं के बराबर है। इक्यावन पाँच सौ के नीचे बंद होंगे तो थोड़े ख़राब, और इक्यावन हज़ार के नीचे बंद होंगे तो ज़्यादा ख़राब। nifty में चौबीस एक सौ पचहत्तर के नीचे बंद होंगे तो ख़राब, चौबीस हज़ार पचहत्तर के नीचे होंगे बंद तो बहुत ज़्यादा ख़राब। बस यही है आपके लिए बच्चे समय के लिए। नए ट्रेड कोई ऐसे बनाने जैसे है नहीं, शांति बनाए रखें।
शांति बनाए रखें, ठीक है, चलिए।